Hello everyone, I welcome you all to the Vocab Show, आपकी vocab preparation के लिए वन stop solution. इस शो पर हम बात करते हैं पांच वर्ड्स, ऐसे वर्ड्स जो हमारे प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं और जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ हम सिर्फ किसी वर्ड के सिनोनिम्स नहीं समझते हैं या उनको रट्टा नहीं मारते हैं, हम उस वर्ड को समझते हैं, उसका करेक्ट यूजेज देखते हैं कि सेंटेंस में वो वर्ड कैसे यूज़ होगा, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या होगा। Because exams में सिर्फ सिनोनिम्स के जो क्वेश्चंस होते हैं वही नहीं आते, कॉम्प्रिहेंशन पार्ट भी होता है, वहाँ पर आपको ये चीज़ बहुत काम आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का पहला वर्ड है ग्नोम। ग्नोम का मतलब होता है something that is small and ugly, मतलब छोटा, गिट्ठा और अगली, मतलब दिखने में इतना अच्छा ना है ना, छोटा, गिट्ठा और अगली हो, and that is gnome. Okay, तो इसके सिनोनिम्स क्या होंगे? Dwarf, pixie, elf, imp. Okay, pixie, elf एक इस तरह से एक, एक तरह से ये वर्ड रिप्रेजेंट करता है कोई ऐसा कैरेक्टर किसी कॉमिक में या किसी स्टोरी में जो बद्दा हो या फिर छोटा हो, जो थोड़ा सा हंसी का पात्र हो ऐसा। ओके, सो ग्नोम का मतलब अ स्मॉल अगली पर्सन, है ना, समथिंग that is small और ugly. Okay, so let's see the sentence here. The garden gnome added a whimsical touch to the backyard. देखो यहाँ पे whimsical word आ रहा है। Whimsical word के दो मीनिंग होते हैं। अब वो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि वहाँ पे कौन सा मीनिंग यूज हो रहा है। एक मीनिंग होता है कि something amusing, something good, something like little funny, है ना। और दूसरा मीनिंग होता है sudden changing, that sudden something that changes suddenly, है ना। Okay, that is whimsical. So यहाँ पर है the garden gnome added a whimsical touch to the backyard, मतलब जो गार्डन में कुछ ग्नोम था, मतलब कुछ चीज़ थी छोटी गिट्टी, तो उसने एक थोड़ा सा फनी टच दिया बैकयार्ड को, है ना, कुछ एकदम uh, अलग और अम्यूजिंग टच दिया। Okay, so that was gnome. Next word is dexterity. Dexterity का मतलब क्या होता है? uh, कोई ऐसा इंसान जो बहुत स्किलफुल है किसी चीज़ को परफॉर्म करने में, है ना, किसी टास्क को परफॉर्म करने में, स्पेशली विद हैंड्स, मतलब अपने हाथों के साथ बहुत अच्छे से कुछ स्किल्स को परफॉर्म कर सकता है, that is dexterity. मतलब कि कुशलता, ऐसा तो होता है कि मतलब किसी चीज़ को करने की कुशलता को हम डेक्सटेरिटी बोल रहे हैं, ठीक है। So the meaning is skill in performing task specially with hands. So इसके सिनोनिम्स क्या होंगे? Adroitness, skillfulness, expertise, agility. Okay, so ये क्या है, इसके सिनोनिम्स हैं। किसी चीज़ को हाथों से परफॉर्म करने की जो स्किल है उसको हम बोल रहे हैं डेक्सटेरिटी।
So the sentence is the juggler displayed incredible dexterity with the balls. मतलब जो जगलर होता है ना, जो देखा ना आपने चार पांच बॉल एक साथ हवा में उछालता रहता है ना, वो जगलर, उनको जगलर बोलते हैं। सो, उसने डिस्प्ले करी है अपनी इनक्रेडिबल, मतलब एकदम अतुल्य प्रतिभा है ना, कुशलता दिखाई उसने बॉल्स को जगल करने की, है ना। दैट इज डेक्सटेरिटी, मतलब कुशलता और skillfulness. Okay, the next word is capricious. Capricious का मतलब होता है कि something that is changing frequently और बहुत सडनली चेंज हो रही है, जिसका कुछ फिक्स नहीं है, something that is uncertain. Okay, जो अब जल्दी जल्दी चेंज हो रही है। ओके, देखो मैंने निमोनिक अपने दिमाग में इस तरह से बनाया था कि जैसे ही मैं घर आता हूँ ना, जल्दी से कैपरी पहन लेता हूँ, तुरंत कपड़े चेंज कर देता हूँ, कैपरी में कंफर्टेबल रहता हूँ, राइट। सो कैपरी मतलब जैसे चेंज कर देना, मतलब एक सडनली चेंज कर देना, जैसे घर में गुस्सा मैंने चेंज कर दिया, that is capricious, sudden change. Okay, given to sudden और अनअकाउंटेबल चेंजेस ऑफ मूड और बिहेवियर, मतलब किसी भी चीज़ को सडनली चेंज कर देना, that is capricious behaviour. Okay, so the synonyms are whimsical. अभी थोड़ी देर पहले हमने विम्सिकल वर्ड को डिस्कस किया था ना, तो दो दो मीनिंग बताए थे मैंने, एक something amusing, something like funny और डिफरेंट, एंड दूसरा था कि this something that changes suddenly. Okay, whimsical, fickle, unpredictable, inconstant uh, or uh, uncertain, these all are synonyms of capricious. So let's see the sentence here. Uh, the capricious weather kept changing throughout the day. मतलब जो वेदर था जो बार बार चेंज हो रहा था वो चेंज होता रहा पूरा, है ना। कैप्रीशियस मतलब जो ऐसा वेदर है जो बार बार चेंज हो रहा है उसको हम बोल रहे हैं कैप्रीशियस वेदर, चेंज होता रहा पूरे दिन, throughout the day. Okay, so the next word is assertive. Assertive का मतलब क्या होता है? असर्टिव का मतलब होता है कि समथिंग uh, डोमिनेटिंग, है ना, मतलब अपनी बात पर टिके रहने वाला, है ना, हैविंग और showing a confident and forceful personality. मतलब असर्टिव का मतलब होता है कि एक फोर्सफुल पर्सनैलिटी है ना, मतलब लाइक कॉन्फिडेंट पर्सनैलिटी है, मतलब अपनी बात पर टिके रहने वाला। Okay, domineering, confident, decisive, assured, मतलब वो श्योर है what he is doing. Okay, like अगर आप असर्टिव वर्ड का देखें तो आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, लाइक दिमाग में ला सकते हैं कि मोदी जी बड़े असर्टिव है ना, मतलब जो बोल दिया वो करना है, ठीक है। सो दैट इज असर्टिव. आत्मसमर्थ मतलब अपने ऊपर कॉन्फिडेंट है ना। So let's see the sentence here. The assertive leader made the bold made bold decisions for the team. मतलब एक असर्टिव लीडर था किसी टीम का और मतलब उसने बहुत बोल्ड डिसीजन लिए है ना, और बोल्ड डिसीजन वही ले सकता है जो कॉन्फिडेंट होगा, जो कॉन्फिडेंट नहीं है वो बोल्ड डिसीजन नहीं ले पाता। That's the reality in life also. And the next sentence is knavish. Knavish का मतलब क्या होता है? नैविश का मतलब होता है something that is dis like dishonestful, है ना, something that is not honest, कुछ छल है ना, कुछ uh, कपट, Unscrupulous, deceitful, cunning. Okay, this is knavish, है ना, किसी चीज धोखाधड़ी, है ना, that is knavish. I scoundrel भी इसी को बोलते हैं शायद। Okay, so the let's see the sentence here. The knavish tactics of swindler fooled many investors. मतलब जो बहुत छल वाली ट्रिक्स थी उसने इन्वेस्टर्स को ठग दिया, है ना, मतलब उसको वो बेवकूफ़ बना दिया। Okay, so these were the five words for today's episode. Let's have a very quick revision before saying goodbye, but I hope you all guys are watching these episodes regularly because then only it will be beneficial for you. And uh, if you haven't subscribed to the channel, please subscribe. It will be uh, beneficial because जैसी कोई वीडियो अपलोड होगी आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Okay, so let's see the send, uh, words here. First word was gnome, means something that is small or ugly person, dwarf. Next word was dexterity, इसका मतलब होता है skillfulness, adroitness, है ना, uh, something अपने हाथों से कुछ स्किल परफॉर्म करने की कैपेबिलिटी। कैप्रीशियस, कैप्रीशियस का मतलब सडन चेंज, कैप्री मैं आके चेंज कर लेता हूँ तुरंत, है ना, sudden change, uncountable change, whimsical, fickle, uncertain. Okay, assertive, dominating, confident, assertive, है ना, these are synonyms. Assertive. Knavish का मतलब क्या होता है? Something that is dishonest, unscrupulous, deceitful, cunning. Okay, so इसका मतलब dishonest. Okay, so I will see you in the next one, but please like to the session, like the session and subscribe to the channel. Okay, bye bye.